हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त विक्की और आपका इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूं Volvo tipper. Volvo tipper के Interview में पूछते क्या क्या है, यानी कि पूछने के टाइम पे आप जिस हिसाब से बात करेंगे तो उस समय उसको लगना चाहिए कि हाँ भाई इसको बुलाते हैं, ट्रायल पे बुलाते हैं, इस तरह उनको लगना चाहिए। अगर वो फ़ोन पे आपकी Interview अगर होती है तो कैसे बोलना है, या फिर सामने जाके Interview होती है तो कैसे बोलना है। तो होता क्या है कि वॉल्वो के Interview में मैं सबसे पहले सबसे पहले कंपनी फिर वही पूछेगी जो इसके पहले वाले video में मैंने डाला था कि मशीन ऑपरेटरों के लिए कि आप कौन सा वॉल्वो चलाएँ हैं। डायरेक्ट आपसे पहले ये पूछेंगे कि आप कौन सा वॉल्वो चलाए हैं और कहाँ चलाए हैं। जैसे कि वॉल्वो के बहुत सारे मॉडल्स आते हैं ना, जैसे 2015-16 का मॉडल था 440 क्लासिक, या छोड़िए ये 15-16 मॉडल में बात नहीं करूँगा, मैं बता देता हूँ। जैसे कि वॉल्वो की 400, उसके पहले की थी 380, उसके पहले की थी 340, फिर 340, फिर 380, फिर 400, फिर आई 440, फिर आई 440 का ऑटो ट्रांसमिशन यानी आई शिफ्ट, फिर आई 460, फिर 480 का कोल यानी कि मेरल बॉडी जो है, कोल बॉडी हम लोग बोलते हैं उसको, हर कोई बोलता है coal body coal body coal body, वो मेरल बॉडी में 480 कोयला ढोने के लिए वो आई है। तो इतने में से आपको वो पूछेंगे कि कौन सा मतलब वॉल्वो चलाएँ हैं आप। देखिए अगला बोलेगा कैसे, यूज़ कैसे करेगा वो मैं बताता हूँ। मैं एकदम फ्रेशली आपसे बता बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं वो लोग किस तरह पूछेंगे। जैसे कि आपसे पूछेंगे कि आप कौन सा वॉल्वो चलाए हैं और कहाँ चलाए हैं, तो आपको यही बोलना होगा कि हम सर 440 चलाए हैं, चाहे जो भी जो चलाए हैं आप, क्या मैसेज चलाए हैं, ये चलाए हैं, वो चलाए हैं, फलाना कंपनी में है। तब फिर वो एक चीज़ आपसे पूछेगा कि डीजल टंकी कितने का है। अब ये डीजल टंकी कितने का है और वॉल्वो 440 का पूरा डिस्क्रिप्शन जो था वो मैं फिर से बता दूंगा दूसरे video में, इसमें हो नहीं पाएगा उतना लंबा चौड़ा। फिर वो बोलेगा कि सर डीजल टैंक कितने का है गाड़ी का, वॉल्वो का। फिर बोलेगा अगर आप 440 बोले तो बोलेगा 440 में फ्रंट गियर कितने के हैं। वो आपको थोड़ा कंफ्यूज करेंगे। देखिए मैं बुरा नहीं मानिएगा, मैंने भी बहुत सा मतलब बहुत से मतलब लड़कों का ट्रायल मैंने लिया था। तो होता क्या है कि अगर मान लीजिए कि मैं गाड़ी पे हूँ तो अगला बोल दिया कि भाई आप इसका ट्रायल ले लेना, मैं चलो ठीक है। फिर तो हम लोग अगला कंफ्यूज कैसे करता है, पहले उनके क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा कि वो पूछ क्या रहा है। गाड़ी में कितने गियर हैं और गाड़ी में फ्रंट गियर कितने हैं, दोनों क्वेश्चन अलग हैं। वो एक बैग पूछेंगे कि ठीक है वॉल्वो 440 आप चलाए हैं, मैनुअल गियर, ऑटो ट्रांसमिशन का बात ही हटा दीजिए, मैनुअल में ही बात करते हैं हम लोग कि मैनुअल गियर आप चलाए हैं, कितने गियर हैं गाड़ी में। अब कितने गियर हैं वो टोटल आपको बताना है, टोटल कितने गियर हैं, फ्रंट और बैक, फ्रंट बैक मिला के कितने गियर होते हैं। और फिर क्या होता है कि वो पूछते हैं कि फ्रंट में कितने गियर हैं।
ये पूछेंगे। स्प्लिटर किन किन गियर में यूज़ हम लोग करते हैं, ये कंफ्यूज करने के लिए हम लोग हर किसी से पूछते हैं या फिर हर कोई हम लोगों से ही पूछता है। ये कंफ्यूजन है, कंफ्यूज करता है, आपका बोलने का एक्टिविटी चेक करेगा पहले, वो इस हिसाब से पूछता है। उसके बाद जैसे कि अगर मान लीजिए फोर वो पूछ रहे हैं कि Volvo 440 में कितने गियर हैं, तो आपको यही बोलना है कि सर चौदह फ्रंट में है, चार बैक में है, टोटल अट्ठारह गियर है। अगर वो बोलते हैं कि फ्रंट में कितने गियर हैं, चौदह है। अभी क्या है कि वॉल्वो की 14 स्पीड, यानी कि मैं एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, आप हमेशा नोटिस किए होंगे 400 में भी और 440 में भी, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। मैं थोड़ा सा माइक को ढीला कर लेता हूँ तो आपको समझ में बहुत अच्छे से आएगा, थोड़ा सा रुकिए। ये जो ये जो आप लोग देख रहे हैं, ये जो फोर्टी फोर फोर्टी, ठीक है, ठीक राइट साइड के गेट पे लिखा रहता है फोर्टीन स्पीड, चौदह स्पीड, ठीक है, फोर्टीन स्पीड गेट पे ही लिखा हुआ रहता है। या तो 400 की वॉल्वो हो या 440 की वॉल्वो हो, किसी में भी अगर ये 14 स्पीड लिखा रहता है, उसका मतलब वो लोग पूछ लेते हैं कि ये 14 स्पीड का मतलब क्या है। ट्रायल में ये भी पूछता है कि ये 14 स्पीड का मतलब क्या होता है। तब आपको सिर्फ एक ही लाइन में एक जवाब देना है कि सर 14 स्पीड का मतलब है कि 14 गियर इसका आगे है, स्पीड आदमी आगे की ओर जाता है, पीछे नहीं जाता है, इसीलिए ये 14 स्पीड दिया हुआ रहता है। और जिस जिस गाड़ी में ये 14 स्पीड आपको लिखा हुआ मिल जाएगा ना, ठीक राइट साइड का गेट खोलिएगा, गेट के सामने ही लिखा रहता है 14 स्पीड, 14 स्पीड, ठीक है। वो 14 गियर फ्रंट में, चार गियर बैक में, स्प्लिटर के साथ, रेंज के साथ, वही गाड़ी है। 400 में भी आता है 14 स्पीड, 440 में भी आता है 14 स्पीड। तो ये Interview के टाइम पे पूछेंगे, इसलिए मैंने इतना ये 14 स्पीड वो लोग पूछते ही पूछते हैं, इसके लिए मैंने आपको बता दिया कि 14 स्पीड का मतलब क्या है। मतलब यही है सर कि 14 गियर इसकी आगे की ओर है और आगे की ओर ही स्पीड चलना है। स्पीड गाड़ी हमेशा आगे की ओर चलती है, पीछे नहीं चलती है, ये होता है, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछेंगे कि डीजल टैंक कितने का है, कोई बोलता है 255, कोई बोलता है 260, ठीक है। हर आप किसी भी दोस्त यार से मिलिएगा, बोलेगा यार 255 ही तो फुल होता है, कोई बोलेगा नहीं 260 फुल होता है, कोई बोलेगा 250 में फुल होता है, ठीक है। अगर एकदम से लिफ्ट ज़ीरो करके हम करते हैं, पूरा डीज़ल फिल्टर का भी डीज़ल निकाल के अगर ये करते हैं, तो फिर 255 तक जाएगी।
लेकिन जब हम लोग सिर्फ टैंक को भरते हैं तो ढाई सौ, जबकि उसका प्रोस्पेक्टस में ढाई सौ ही लिखा हुआ रहता है, उससे ज़्यादा लिखा हुआ नहीं रहता है, दो सौ पचपन, दो सौ साठ इस तरह में आ ही जाता है। तो ये सब चीज़ आपसे पूछेंगे। उसके बाद लास्ट में आपसे बोलेंगे कि चलो ट्रायल दो, यानी कि चला के हमको दिखाइए। जब चला के दिखाइए में आ जाता है बात, यानी कि जब आप इतना मतलब एकदम सटीक ढंग से बोल लेते हैं कि हम फलाना कंपनी में काम कर रहे थे, <clears throat> इतने दिन मैंने काम किया सर, ये रहा मेरा I card, वहाँ हम 400 चलाते थे 14 स्पीड, या 440 चलाते थे 14 स्पीड, या सर हम 380 का मैनुअल गियर वाला चलाते थे पानी टैंकर, या 340, 340 तो मैंने भी नहीं देखा, 380 मैंने देखा है, पानी टैंकर हमारे गुरुजी लोग चलाते थे। तो ये सब सारा आपको सही बोलना है, झूठ नहीं बोलना है। सही बोलने से क्या होता है कि अगला को समझ में आता है अरे ये चलाया हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो उसको एक ट्रिप दिखाना होगा, ये क्लियर है। अगर उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो वो बोलेंगे एक ट्रिप दिखा दो, ये क्लियर हो जाएगा, ये चला लेगा। लेकिन अगर आप झूठ बोल देते हैं कि आप मान लीजिए 14 स्पीड आप ये चलाए नहीं, 14 स्पीड अगर किसी ने नहीं चलाया है, किसी ने एकदम से नहीं चलाया है, अगर वॉल्वो की 14 स्पीड को मैनुअल गियर को एकदम नहीं चलाया है, वो बिना एक बार देखे बिना एक बार समझे वो चला नहीं सकता है, चाहे वो कितना ही क्यों ना बोल दे। हाँ, एक ट्रिप मैं साथ में उनको घुमाऊंगा, एक बार समझा दूंगा, दिखा दूंगा कैसे ऐसे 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 होता है, फिर वो चला पाएगा। बिना देखे बिना नहीं चला सकता, बिना समझे हुए चला ही नहीं पाएगा। अगर कोई एकदम से नहीं चलाया, उसको चढ़ा दो फोर्टीन स्पीड में, ले चला भाई, एक ही बार में चौदह के चौदह गियर आगे लगा के दिखा दे, फिर वो अकबका जाए, उसको समझ में नहीं आएगा। एक ही गियर पे फिर उठा के फिर उसी पे गियर जाता है, एक गियर पे दो गियर चलता है, तो थोड़ा सा होता है। इसके भी मैंने पुराने वीडियोस जो है वॉल्वो के गियर के बारे में बहुत सारा बनाया हुआ, आप मेरे चैनल में जाके वीडियोस देख सकते हैं। तो अभी तो फिलहाल हम लोग ट्रायल पे बात कर रहे हैं, इसीलिए कि Interview में क्या क्या पूछता है। तो जब इतना सब आपसे पूछ लेता है किस कंपनी, कहाँ, कितना दिन काम किया और कौन सी गाड़ी चलाए, यानी वॉल्वो की हम सर फोर्टीन स्पीड चलाए हैं, वो बोलते हैं कि फोर्टीन स्पीड चलाए हो, वो इसलिए सिर्फ फोर्टीन स्पीड बोलते हैं कि फोर हंड्रेड में भी फोर्टीन स्पीड आता है, फोर फोर्टी में भी फोर्टीन स्पीड आता है। तो फोर्टीन स्पीड का मतलब क्या हो गया कि वो जानेगा कि हाँ भाई ये फोर्टीन स्पीड गाड़ी स्प्लिटर वाला विथ रेंच, रेंच और स्प्लिटर वाला ये गाड़ी चलाया हुआ है, ये लड़का चला लेगा, चाहे उसके पास 400 की 14 स्पीड हो या 440 की 14 स्पीड हो, वो चला लेगा। ये 400 और 440 जो इसके बारे में अलग से समझा दूंगा इसका मतलब क्या होता है। फिर आपको लेके जाते हैं ट्रायल पे। जब ट्रायल पे लेके जाते हैं तो पता है क्या करते हैं, उसका जो स्टीयरिंग एडजस्टेबल जो रहता है, स्टीयरिंग एडजस्ट, हम लोग जब भी उतरते हैं तो एक्सीलेटर के सामने से, चलिए मैं स्केच छोटा सा मैं फिर बना देता हूँ आप लोग के लिए, ठीक है। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये एक्सीलेटर, ये ब्रेक, ये क्लच, ये सबको पता है <laughs> मुझे नहीं, ये सभी ड्राइवर को मालूम होगा। एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच। ये एक्सीलेटर के जस्ट थोड़ा सा ऊपर में एक पैडल रहता है यहाँ पे, ठीक है। उससे क्या होता है, स्टीयरिंग एडजस्ट होता है, यानी कि जो हमारा वॉल्वो का स्टीयरिंग होता है, सीट के पास का स्टीयरिंग, या एक्सीलेटर के ऊपर में एक छोटा सा पैडल होता है, उसको पुश करते हैं स्टीयरिंग को ऊपर या डाउन, ऊपर या डाउन या आगे या पीछे, मतलब जहाँ पे मेरा सुविधा होगा चलाने के लिए उतना दूर में रख के फिर उस पैडल को हम लोग छोड़ देते हैं, वहीं पे लॉक हो जाता है। तो जब ट्रायल पे लेके जाते हैं तो गेट खोलना है, पहले बोलेंगे गेट खोलो, वो बाएं से जाके बैठ जाएगा, जो आपका ट्रायल लेगा, हम ही लोग लेते हैं, जो बाएं से गया वो चुपचाप जाके बैठ गया, वो आपका एक्टिविटी देखेगा कि आप कर क्या रहे हैं इसमें। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इसका भी एक पुराना video है बनाया हुआ, वो था मेरा ऑन ड्यूटी video बना। सबसे पहले तो आपको स्टीयरिंग को एडजस्ट करना है, यानी कि ये जो एक्सीलेटर के ऊपर में जो है पैडल को पुश करना है, यानी दबाना है, स्टीयरिंग को एडजस्ट कर लेना है। स्टीयरिंग को एडजस्ट कीजिए, सीट को एडजस्ट कीजिए, सीट यानी कि आगे कीजिए, पीछे कीजिए, या फिर लिफ्ट को पीछे आगे, जैसे भी सीट एडजस्ट कीजिए। फिर आप सीट बेल्ट लगाइए। सीट बेल्ट लगाने के बाद आप अपना पूरा डैशबोर्ड, यानी कि देखिए जैसे मैं यूँ बैठा हुआ हूँ, ये मेरा सामने में स्टीयरिंग है, यूँ पूरा डैशबोर्ड जो है, पुराने वीडियोज़ आप देखिएगा और बेहतर समझ में आएगा, पूरा डैशबोर्ड आपको चेक करना है। सबसे पहला तो ये चेक करना है करते क्या है वो लोग Interview के टाइम पे, कि डिफेंसल लॉक्स की जो बटन्स होते हैं, यानी डिफेंसल लॉक्स की जो स्विच होती है वो ऑन करके रख देते हैं। पहला वो स्विच ऑन करके रख देंगे डिफेंसल लॉक के, दूसरा इंजन कंट्रोलर की ऑन करके रख देंगे या फिर ऑफ करके रख देंगे, जैसा भी हो। तो जब सीट एडजस्ट करने के बाद में जब आप बैठते हैं, स्टीयरिंग एडजस्ट करने के बाद जब बैठ जाते हैं, फिर सीट बेल्ट जब लगाते हैं, पूरा डैशबोर्ड पहले देख लीजिए। अगर डिफेंसल लॉक की स्विचेज ऑन है तो पहले उसको ऑफ कीजिए, इंजन कंट्रोलर की स्विच ऑन है तो उसको भी ऑफ कीजिए, जहाँ ज़रूरत हो वहाँ इंजन कंट्रोलर आप यूज़ कर सकते हैं, अगर ऑन है तो उसको पहले आप ऑफ़ कर लीजिए। सारा चेक करने के बाद फिर इग्निशन ऑन कीजिए, यानी चाबी एक बार ऑन किए, पूरा मीटर बोर्ड पे आप अपना देख लीजिए क्या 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 सही बता रहा है नहीं बता रहा। अगर किसी चीज़ का सिंबल आ रहा है तो वो बताएगा, फिर सामने जो ट्रायल ले रहा है उसको बोलिए कि सर ये, चाहे भैया चाहे भाई साहब ये आ रहा है, फिर वो खुद ही बताएगा। मान लीजिए पुराना गाड़ी है, थोड़ा बहुत प्रॉब्लम देगा तो बोलेगा अरे ये आता है, आप चालू कीजिए, तो फिर आप चालू कीजिए। फिर चालू करने के बाद आप जिस तरह चला के दिखाएंगे, Interview में क्या क्या आएगा मैं पूरा बताता हूँ। यहाँ तक तो हो गया कि चला के दिखाना। अब जब आप चला रहे हैं, ये डैशबोर्ड वैशबोर्ड सब चेक करने के बाद फायर एक्सटिंग्विशर भी चेक कीजिएगा कि हमारा फायर एक्सटिंग्विशर है या नहीं है। अगर नहीं है तो एक बार बोल देना खुद से कि सर फायर एक्सटिंग्विशर नहीं है इसमें कैबिन में, वो बोलेगा ठीक है कोई बात नहीं आप चलाइए। तब आप जब चलाइए गाड़ी को फ्रंट गियर में दीजिए, ठीक है। आप स्टार्ट करने से पहले दो हॉर्न मारते हैं, एक हॉर्न मार के फिर स्टार्ट कीजिए, फिर दो हॉर्न मार के गाड़ी को बढ़ाइए। गाड़ी को बढ़ाने के बाद आरपीएम पंद्रह, बारह से पंद्रह तक मेंटेन करके रखिए, पंद्रह से ओवर मत जाने दीजिए, क्योंकि ट्रायल में यही देखता है कि आप कितना आरपीएम भगा रहे हैं। फिर उसके बाद जब ऑन ड्यूटी आप आ जाते हैं तो फिर मान लीजिए कभी-कभी होता है ना कि पंद्रह से मैंने कभी अठारह भी भगा दिया गाड़ी को स्पीड ले जाने के टाइम पे, तो वो मैनेज हो, लेकिन ट्रायल के टाइम में मैनेज वो नहीं होता। ट्रायल के टाइम वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को देखेगा कि आप किस तरह दायित्व उठाते हैं गाड़ी का, क्या दायित्व लेते हैं। यानी आप एकदम आराम से गाड़ी को लेके जाइए, एकदम आराम से मतलब एकदम ही आराम से नहीं ले जाना है। आराम से बोलने का मतलब है कि आप एकदम पंद्रह आरपीएम के मेंटेन में लेके जाइए, गाड़ी भी ढंग से चलाइए, स्मूथली चलाइए, बस यही देखता है Interview में। और कोई खास ऐसा नहीं होता है कि मैंने वॉल्वो के Interview में गया था यार क्या पूछेगा नहीं पूछेगा, वैसा कुछ भी नहीं पूछता है। पूछता है गाड़ी की गियर के बारे में पूछेगा, ये 440 का मतलब, 14 स्पीड का मतलब ये पूछेगा, और डीजल टैंक की कैपेसिटी पूछेगी, ठीक है। और आपसे ये भी पूछेगा, देखिए पहला ये जान लीजिएगा कि माइंस में कभी भी किसी गाड़ी को हम ओवरटेक नहीं कर सकते, कभी किसी गाड़ी को ओवरटेक नहीं करना है, एकदम से नहीं करना है ओवरटेक। तो ये चीज़ आपको वहाँ पे ज़रूर पूछेंगे कि आप मान लीजिए कि आपकी कोई गाड़ी आगे आगे जा रही है, पीछे पीछे जा रहा है, आपकी गाड़ी स्पीड में, तो क्या करेंगे, ओवरटेक करेंगे? तो उस समय मतलब वो लोग कंफ्यूज करेंगे आपसे। तो पहले तो आपको बोलना है कि सर ओवरटेक नहीं करेंगे, ओवरटेक करने से पहले हॉर्न देंगे, हॉर्न देने के बाद अगर वो साइड देता है या सिंबल देता है इंडिकेटर का कि हाँ भाई आप जाओ, हमारी गाड़ी में दिक्कत है, हम इससे ज़्यादा नहीं जा पा रहे हैं, तो ही जाना है। तो बोलने का तरीका आपको थोड़ा सा बेहतर रखना होगा, जो जो काम आप डेली कर रहे हैं। यानी कि कोई, जैसे कि हमारे बहुत सारे दोस्त हैं हाईवा ड्राइवर हैं, हाईवा मतलब बोले तो हाईवा वॉल्वो भी है, हाईवा यानी वॉल्वो की tipper और टाटा की tipper दस चक्का, बहुत सारे ड्राइवर हैं दोस्त हैं, वो लोग बोलते हैं। तो वो लोग डेली वही काम कर रहे हैं रोड पे कि हम जा रहे हैं, हॉर्न देते हैं, फिर पास लेते हैं। सेम कंडीशन यहाँ है, यहाँ तो पास लेना ही नहीं है। पहला, अगर आपके आगे कोई गाड़ी जाती है अच्छे रफ्तार में जा रही है तो आपको वही सेम डिस्टेंस भी बना के चलना है, सेफ्टी सेफ्टी डिस्टेंस है, इसके बारे में मैं वीडियो बना दूंगा। तो ये सब चीज़ वो लोग Interview में आपसे पूछते हैं। तो चलिए ये वॉल्वो के Interview में शॉर्ट टर्म में मैं बता देता हूँ। Interview में आप जाएंगे कहाँ, कौन सी कंपनी, कितने दिन आप चलाएँ, कौन सी गाड़ी चलाएँ, ये गाड़ी चलाएँ, फ्यूल टैंक कितना रहता है, इतना रहता है, आप ट्रायल दीजिए। ट्रायल दीजिएगा टाइम चला के बेहतर तरीके से चला के उसको दिखाना है। चलाने से पहले आप जब कैबिन में बैठते हैं, seat adjust, seat belt, steering adjust, पूरा dashboard check, fire extinguisher check, उसके बाद फिर गाड़ी को लेके निकलना है और पंद्रह आरपीएम में मेंटेन करके चलाना है। तो चलिए ये था वॉल्वो का Interview. अब देखते हैं आप लोग के लिए आगे कौन सा video हम बना पाते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और देखते हैं कौन सा video फिर आप लोग के लिए। और अगर किसी चीज़ को समझने में आपको असुविधा हो रही है तो आप कमेंट बॉक्स में प्लीज़ कमेंट कीजिए कि भाई मुझे इस चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए, मैं आप लोग के लिए video बनाता रहूँगा। चलिए तब तक के लिए गुड बाय।